इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे कि टेपिंग मेथड से किसी पैनल को कैसे रिपेर किया जाता है आज हमारे पास एक लोईड कंपनी का 40 इंची टीवी आया हुआ है और ये नो डिस्प्ले में है हमारे पास यानि इसमें डिस्प्ले तो आ रही है लेकिन कुछ खराब पिक्चर आ रही है मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसा फाल्ट इसमें आ रहा है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है और अगर आप हमारे चैनल पे नई है तो आप हमारी गुर्देक्षिना के रूप में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और पहला आइकन दबा सकते हैं ताके आने वाले समय में आने वाले सबी वीडियो आप तक पहुंच सकें तो आए दोस्तों शुरू करते हैं तो यहां पर जो टीवी आपके सामने रखा हुआ है सबसे पहले हम आपको इसकी पिक्चर दिखा देते हैं कि कैसी पिक्चर इसकी आ रही है यह स्टेंडबॉय लाइट ओन हो गई है और हम टीवी को करेंगे अन है तो यहां पर टीवी ओन हो गया आप देख सकते हैं कीम crashing दिखा को यह पर फ्लेजाएं कुछ lining आ रही हैं कुछ vertical bar आ रही है और यह vertical bar अपनी जो position है उसे change कर रही है अपनी जगह बदल रही है और जो यहाँ पर lining आ रही है यह lining बिल्कुल fix है ऐसा लग रहा है कि यह panel खराब हो चुका है तूट गया है ऐसा देखने में लग रहा है इस part को तो अब आपको इसे check करना हम सिखाएंगे कि check कैसे किया जाए कि यह panel ही खराब है या यह repair हो जाएगा तो यहाँ पर एक बार camera दिखा हो गई यहाँ पर लेकर आओ इस तरफ से लेआओ यह इस TV का टीकोन बोर्ड है पैनल का टीकोन बोर्ड और इसमें आप देख सकते हैं यह LVDS केबल है और यह दोनो FFC केबल है आप इसे mini LVDS केबल भी आप इने कह सकते हो तो इस पैनल का फाल्ड ढूनने के लिए हमें बारी बारी एक एक करके दोनों साइड की केबल निकाल करके देखना है अगर किसी एक साइड की केबल निकालने से हमारी पिक्चर आ जाती है तो फिर यह टेपिंग मैथड से ठीक हो जाएगा और अगर दोनों में से किसी भी तरफ से पिक्चर नहीं आती है तो फिर हमें कोई दूसरा तरीका यूज़ करना पड़ेगा इस पैनल को रिपेर करने में तो दोस्तों सबसे पहले हम एक FFC केबल को निकाल कर चेक करेंगे कि पिक्चर में क्या चेंजिंग हुए है तो सबसे पहले तो टीवी को करेंगे ओफ तो यहां पर टीवी को कर दिया है ओफ और सबसे पेले, हम एक केबल निकाल के देखेंगे, यह वाला, तो यहां पर हमने केबल को निकाल दिया है, अब टीवी को One करेंगे. So, तो टीवी Own हो गया है, बेक लाइट यहां पर Own हो गया है. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले condition क्या थी और देखिए condition क्या है यहाँ पर जो आधी पिक्चर है वो कुछ ना कुछ आ गई है लेकिन पिक्चर अभी खराब है lining देखिए तो यहाँ पर lining आ रही है यह जो lining यह lining नहीं आने चाहिए अब हम क्या करेंगे दूसरी साइड के FFC केबल को निकाल के देखेंगे लेकिन उससे पहले हम यह वाली केबल लगा देंगे अब यह निकाल के देखेंगे यह हमने निकाल दी आधे टीवी को फिर से口 करेंगे यहां पर टीवी ओन हो गया है अब कोई पिक्चर यहां पर नहीं आ रही है तो आप देख सकते हैं लाइट यहां पर आ रही है लेकिन पिक्चर नहीं आ रही है ठीक है दोस्तों तो इसका मतलब यह हुआ कि जो खराबी है वो इस साइड है क्योंकि हमने क्या किया था जब यह वाला केबल निकाला था तो इ भाग गई पिक्चर तो फिर अब हम इसे वापस लगा देंगे इस केबल के लगे होने पर इस साइड का पिक्चर आ गया था यानि इस साइड में कोई कमी नहीं है कमी इस साइड है तो अब हम टेपिंग मैथड यूज करेंगे तो टेपिंग मैथड में क्या होता है दोस्तों कि हम gate lines को block करेंगे, tape लगा करके, तो जितनी भी इसमें gate lines हैं, तो हमेशा gate line दोस्तो, right hand और left hand, इस तरफ जिखाँ, left hand, right और left, दोनों तरफ होती हैं, तो हमें खराब side वाली gate lines को block करना हैं, तो उसके लिए हम tape का use करते हैं, तो किसी भी tape का यूज़ आप कर सकते हो तो tape का यूज़ करके हम इस problem को solve करने की कोशिश करेंगे इसी लिए हम इस fault को इस जो repairing के method को taping method कहते हैं तो यहाँ पर हम अब इसमें tape लगाएंगे और फिर देखेंगे हमारा panel repair होता है या नहीं होता है और अगर नहीं होगा तो फिर हमारे पास एक और ट्रिक है उसको हम इसमें आजमाएंगे यानि आगे की चेकिंग हम करेंगे कि यहाँ पर हमने टेप लगा दिये एक्स्ट्रा टेप हम कट देंगे कितने connection ब्लोक करने हैं तो जरूर यह सवाल आपके दिमाग में होगा दोस्तों देखिये जितनी लगा आपक भीत लाइन आपकार सब्सक्णा मर को डेता हूं तो मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ तो आप वो वीडियो देख लेना जिसमें बताया गया है कि गेट लाइन किस पैनल में कितनी गेट लाइन है उसका कैसे हम पता करें तो यह एक्स्टा टेप हमने हटा दी है यहां से को यह तो हम यह यहां पर लगा के देखेंगे अली3 को करेंगे ओनruck है अब देखतें किसमेन हमारा फायदा होता है नहीं होता है अगर हमारा behavior होगा तो आप देख सकते हैं तो यहां पर पिक्चर एक्दम होके hop